हेलो फ्रेंट्स आज हम देखेंगे कार्बन एक्टम की हाइब डाइजेशन को कैसे निकालते हैं तो यह थरी स्टैप्स में होती है अगर ऐस पी थरी हाइब डाइजेशन होगी तो इसका मतलब जो बॉंड्स हैं हमारे वो सारे के सारे क्या होंगे सिंगल बॉंड होंगे फिर टू बॉन्ड और डबल तो अब हम देखते हैं इसके कुछ एक्जामपल में हम देखते हैं जो हमारा फर्स्ट कार्बन है उसकी क्या है सारे के सारे बॉन्ड क्या है सिंगल है जैसे कार्बन इसके साथ ही क्या अटैच है तीन हाइट्रोजन कार्बन और इसके साथ भी क्या अटैच है तीन हाइट्रोजन डबल बॉन्ड कार्बन और इसके साथ भी क्या अटैच है तीन हाइट्रोजन तो अब हम देखेंगे फर्स्ट इस कार्बन की जो हमारी हाइबडाइजेशन होगी वो क्या होगी sp3 sp3 क्यों होगी क्योंकि इसके सारे बॉंड क्या है single है और इस carbon की भी क्या होगी sp3 होगी और इस carbon की हमारी क्या होगी sp2 क्यों क्योंकि इसके अंदर एक बॉंड क्या है double bond है तो अब हमारा इसकी क्या होगी इसकी भी क्या होगी SP2 क्यों क्योंकि इसके अंदर भी एक double bond है next carbon की क्या होगी hybridization SP3 क्यों क्योंकि इसके अंदर सारे single bond present है next example देखते हैं हम CH3 इसके साथ भी hydrogen attached है single bond में तो अब हम देखते हैं इनकी hybridization तो first carbon है हमारे इसकी hybridization होगी SP3 इसकी भी क्या होगी SP3 क्योंकि single bond attached है इसकी क्या होगी SP2 क्योंकि इसके साथ क्या attach है double bond और इसकी भी क्या होगी SP2 तो next example हम देखते हैं CH3 single bond CH double bond CH single bond CH2 single bond C triple bond CH तो इसके अंदर यहां पर क्या attach है सारे हाइट्रोजन तो इसके अंदर जो हमारा first carbon है इसकी hybridization क्या होगी SP3 क्योंकि single bond present है next की क्या होगी SP2 क्योंकि इसके अंदर एक double bond present है इसकी भी क्या होगी SP2 और next की क्या होगी SP3 क्योंकि इसके अंदर भी क्या है single bond present है next क्या होगी हमारी hybridization SP क्योंकि इसके साथ क्या attach है triple bond तो यह triple bond मनाता है तो इसलिए इसकी SP होगी और इसकी भी क्या होगी SP सिमिलरली हम देखते हैं next example next है हमारा benzen benzen के अंदर भी क्या होता है single double single double single double ऐसे ही process चलती रहती है तो सब कार्बन की हमारी जो hybridization होती है वो क्या होती है सेम होती है तो इसके अंदर जो हमारी hybridization होगी वो क्या होगी sp2 होगी हर carbon की next example देखते हैं हम next example के अंदर हमारे यहाँ पर इस carbon की अगर चलो मापको लिखके बता देती हूँ यहाँ पर ch3 ch2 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 sorry ch यहाँ पर double bond है इसलिए यहाँ पर c l chlorine लगा हुआ है तो इसके अंदर जो हमारी hybridization है वो इसके क्या होगी carbon की sp3 क्यों क्योंकि यह सारे single bond से attach है तो इसकी क्या होगी इसकी भी sp3 होगी similarly इसकी भी sp3 इसकी भी sp3 और इसकी क्या होगी double bond आगया तो sp2 और इसकी भी क्या होगी double bond आगया तो sp2 होगी अब हम देखते हैं इसका next example next example के अंदर हम देखेंगे कि हमारी जो benzene है और इसके साथ कोई भी compound ऐसे attach है तो अब हम देखेंगे इसकी hybridization इसकी hybridization देखो यहाँ पर जो हमारी क्या attach है यहाँ पर carbon CH फिर यहाँ पर क्या double bond CH CH और यहाँ पर CH double bond CH तो यहाँ पर क्या present है carbon फिर इसके साथ attach है यह carbon और इन दोनों के बीच में double bond है यह carbon तो इसके साथ भी क्या attach होगा H और इसके साथ भी क्या होगा H तो अब हम देखेंगे इनकी hybridization तो इसकी क्या होगी SP2 होगी इसकी भी क्या होगी SP2 क्योंकि double bond है इसकी भी SP2 होगी इसकी भी SP2 होगी लेकिन जो हमारा यह है इसकी क्या होगी SP3 होगी क्योंकि यह single bond से attach है तो इसकी भी क्या होगी हमारी SP3 होगी तो इसकी क्या होगी इन दोनों की हमारी होगी SP2 और SP2 सिमिलरली हम देखते हैं next example next example के अंदर जो हमारी बैंजीन है बैंजीन के अंदर तो मैंने बताया है सब क्या होती है सेम होती है SP2 तो अब हम उपर देखते हैं इसके उपर क्या है CH2 है तो CH2 है तो इसकी भी क्या होगी जो benzen है benzen में तो complete की क्या होगी sp2 next हम देखते हैं इस carbon की इस carbon की क्या होगी sp3 क्यों क्योंकि single bond से attach है next carbon की क्या होगी हमारी sp2 क्यों क्योंकि इसके अंदर क्या present है double bond और उससे next की भी क्या होगी हमारी sp2 और उससे next की होगी हमारी sp3 क्यों क्योंकि इसके अंदर single bond present है तो ये क्या थी हमारी hybridization of carbon atoms thank you so much